Hello friends, आज मैंने आप सभी के साथ शेयर की है कच्चे आलू और गेहूँ के आटे से बना इतना आसान और टेस्टी नाश्ता कि आप इसे जब एक बार बनाएँगे ना तो बार बार बनाने को चाहेंगे। इतना टेस्टी ये नाश्ता बनकर तैयार होता है और आपके घर में ये बच्चों से लेकर बड़ों तक को सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे दो मीडियम साइज़ का कच्चा आलू। आलू लेने के बाद उसका छिलका उतार लेंगे और इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। फिर इसे दो से तीन पानी तक अच्छे से धोकर साफ कर लेंगे। उसके बाद इसे डालेंगे मिक्सर जार में और साथ ही में डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का छोटे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ प्याज। प्याज डालने के बाद अब इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च को तोड़कर, तीन से चार कलियाँ लहसुन और एक इंच टुकड़ा अदरक। इसी के साथ में डाल देंगे आधा छोटी चम्मच जीरा और बिना पानी डाले इसे पीसकर इसका बारीक पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसमें बिना पानी डाले इसका बारीक पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम इस आलू के पेस्ट को निकालेंगे किसी बड़े बाउल में। जार को अच्छे से साफ करते हुए निकालेंगे। अब हम इस नाश्ते को क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें डालेंगे दो छोटे चम्मच सूजी। आप चाहें तो सूजी की जगह पर चावल का आटा भी ले सकते हैं। इसी के साथ इसमें डालेंगे एक छोटे चम्मच कसूरी मेथी। इसमें कसूरी मेथी डालने से नाश्ते का टेस्ट और भी दुगुना हो जाता है, तो हम इसे क्रश करके डालेंगे। और साथ ही में डाल देंगे आधा छोटे चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई छोटे चम्मच काली मिर्च पाउडर। काली मिर्च पाउडर डालने से नाश्ता हमारा और भी चटपटा बनता है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे 10 मिनट तक के लिए रेस्ट पर छोड़ेंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। अभी यहाँ सूजी को रखे हुए 10 मिनट हो चुका है, सूजी अच्छे से फूल चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे आधा कप गेहूं का आटा। ये वही आटा है जिससे हम रोज़ रोटियां बनाते हैं। आटा डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अगर आपके पास हरा धनिया नहीं हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, इसके बिना भी आप नाश्ता बना सकते हैं। उसके बाद इसे मिक्स करते हुए इसका गाढ़ा बैटर तैयार कर लेंगे। अभी हमें इसमें पानी नहीं डालना है, पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे। तो ये देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम लेंगे यहाँ पर पानी। तो जिस कप से हमने नाप कर यहाँ आटा लिया था उसी कप से नाप कर हमने यहाँ पर आधा कप पानी भी लिया है। तो हमें यहाँ पानी को एक साथ पूरा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है और इसे एकदम अच्छे से मिक्स करते हुए इसका बैटर तैयार कर लेना है। अगर हम इसमें एक साथ सारा पानी डाल देंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएगा, तो इसलिए पानी को थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे। ये जो थोड़ा सा पानी और बचा था इसे भी हम इसमें डाल देंगे और मिक्स करने के बाद इसका गाढ़ा बैटर तैयार कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इस बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, बस हमें इसे इतना ही गाढ़ा इसे रखना है।
इसे ज़्यादा हमें इसे पतला नहीं रखना है, नहीं तो नाश्ता हमारा ख़राब हो जाएगा। अब ये बैटर नाश्ता बनाने के लिए तैयार हो चुका है, चलते हैं इसे नाश्ता बनाने। तो हमने यहाँ एक पैन में लगभग तीन बड़े चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल यहाँ मीडियम गर्म हो चुका है तो एक बार बैटर को अच्छे से चला लेंगे और एक बड़े चम्मच की हेल्प से थोड़ा थोड़ा बैटर इसमें डालते जाएँगे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इसे हमें एकदम पास पास नहीं डालना है थोड़ा थोड़ा दूरी पर ही इसे डालेंगे, नहीं तो नाश्ता हमारा एक में एक चिपक जाएगा। तो जितना पैन में आसानी से नाश्ता आ जाएगा, उतने नाश्ते को हम इसमें डाल देंगे। और हाँ, इस नाश्ते को डालने के बाद हमें इसे तुरंत से नहीं पलटना है। जब ये एक तरफ से अच्छे से पक जाएगा तो पलट कर दूसरे तरफ से भी इसे फ्राई कर लेंगे। तो हम यहाँ सारे नाश्ते को पलट देंगे और दूसरे तरफ से भी इसे फ्राई कर लेंगे। इस तरह से नाश्ते को दोनों तरफ से उलटते पुलटते और सुनहरा कलर आने तक इसे फ्राई कर लेंगे। इस नाश्ते को फ्राई होने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, सिर्फ तीन से चार मिनट में ही ये अच्छे से फ्राई हो जाता है। तो हमने यहाँ नाश्ते को दोनों तरफ से उलटते पुलटते फ्राई कर लिया है। नाश्ता हमारा एकदम सुनहरे कलर का दिखाई दे रहा है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। इसे इस तरह की जाली वाली छन्नी के ऊपर निकालेंगे और थोड़ा सा इसे टेढ़ा कर लेंगे, तो इसमें जो भी एक्स्ट्रा तेल होगा वो बाहर निकल जाएगा। इस तरह से नाश्ते को हम पैन में से बाहर निकाल लेंगे। अब यहाँ बाकी बचे हुए नाश्ते को भी सेम प्रोसेस से फ्राई कर लेंगे।
तो लीजिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ कच्चे आलू और गेहूँ के आटे से बना चटपटा सा मज़ेदार सा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिया है। और ये नाश्ता गेहूँ के आटे से बना है तो बहुत ही कम ऑयल भी होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपने रेसिपी बनाई तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।